Hello friends, this is Gautam Pandey coming up with the next round of bas5minute। तो आज के bas5minute में हम बात करेंगे kadavur Slender Loris Sanctuary के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जरा देखते हैं आखिर सेंचुरी न्यूज में क्यों है। देखिए, Recently The Tamil Nadu Government ने India's first sanctuary for the slender loris को नोटिफाई कर दिया गया है और इस सेंचुरी का नाम है kadavur Slender Loris Sanctuary. तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है इस सेंचुरी से रिलेटेड सारी बातों को समझना और साथ ही साथ ये भी समझना कि आखिर Slender Loris होता क्या है। तो इस वीडियो में इन सारी बातों को हम डिस्कस करेंगे। चलिए समझते हैं। देखिए, Tamil Nadu गवर्नमेंट की अगर बात करें तो Tamil Nadu गवर्नमेंट के जो सीएम है मिस्टर एम के स्टालिन, इन्होंने खुद अनाउंसमेंट किया कि India's first slender loris sanctuary को Tamil Nadu गवर्नमेंट ने नोटिफाई कर दिया है। और ऐसा Tamil Nadu गवर्नमेंट ने wild life protection act of 1972 के सेक्शन 26 ए वन बी के तहत किया है। ये पॉइंट हम याद रखेंगे, कभी इस तरह के फैक्ट भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो अब जरा समझते हैं Slender Loris से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातों को। देखिए, अगर Slender Loris की बात करें तो Slender Loris एक बहुत ही छोटा नॉक्टर्नल आर्बोरियल स्पीसीज का मैमल्स है। तो अब बात आती है कि नॉक्टर्नल आर्बोरियल क्या होता है, इसको जरा समझते हैं। देखिए, अगर बात करें नॉक्टर्नल स्पीसीज की तो नॉक्टर्नल स्पीसीज ऐसे स्पीसीज को कहा जाता है जो जनरली नाइट में एक्टिव रहते हैं। जैसे हम उल्लू की बात करते हैं, देखते हैं क्या और सिर्फ रात और रात में निकलता है। सेम ऐसा ही Slender Loris के साथ भी होता है, मीन्स ये नाइट में ज़्यादा एक्टिव रहता है। अगर आर्बोरियल की बात करें तो आर्बोरियल मतलब होता है ऐसे स्पीसीज जो अपने लाइफ का मैक्सिमम टाइम ट्री पे ही गुजारते हैं। तो आप इमेज में भी देख सकते हैं जो Slender Loris होता है अपने लाइफ का मैक्सिमम टाइम ये ट्री पर ही गुजारता है। अगर इसके हम आईयूसीएन स्टेटस की बात करें तो आईयूसीएन के रेड लिस्ट में इसे इंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया है और साथ ही साथ साइट्स के अपेंडिक्स 2 में इसे शामिल किया गया है। देखिए, कहा जाता है कि जो Slender Loris है ये फार्मर फ्रेंड कहा जाता है इसको। इसके पीछे कारण क्या है? Because they act as a biological predator of the pest. Means जितने भी हम पेस्ट वगैरह देखते हैं जो हमारे फसलों को खा जाते हैं उनको ये खा जाता है, मीन्स उनको ही खाता है, जिसके कारण इसे फार्मर फ्रेंड भी कहा जाता है। तो ये पॉइंट भी हम याद रखेंगे कि Slender Loris को फार्मर फ्रेंड भी कहा जाता है। देखिए, अगर बात करें कि ये Slender Loris कितना टाइप का होता है, Slender Loris की अगर हम बात करें तो देखिए Slender Loris generally 2 type का होता है। एक होता है ग्रे Slender Loris और दूसरा होता है रेड Slender Loris. जो ग्रे होता है वो इंडिया में खास करके साउथ इंडिया में देखने को मिलता है और साथ ही साथ श्रीलंका में भी देखने को मिलता है। बट जो रेड Slender Loris होता है सिर्फ और सिर्फ ये श्रीलंका में पाया जाता है। तो ये पॉइंट हम याद रखेंगे कि जो Slender Loris है, grey slender loris south India में और श्रीलंका में भी मिलता है, बट जो रेड Slender Loris होता है वो सिर्फ और सिर्फ श्रीलंका में मिलता है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हम याद रखेंगे। देखिए, अगर इसका लाइफ स्पैन की बात करें तो जनरली ये 12 से लेकर 15 ईयर तक इसका लाइफ स्पैन होता है। और देखिए, कहा जाता है कि जो वहाँ के जो लोकलाइट लोग हैं जहाँ पे ये मिलता है उसके विषय में कहा जाता है कि Slender Loris में बहुत सारे मेडिसिनल प्रॉपर्टीज होते हैं और कुछ लोगों का ये भी मानना है कि इसमें कुछ मैजिकल पावर भी होता है जिसके कारण इसका स्मगलिंग बहुत ज़्यादा होती है। तो इसकी नंबर जो घटती चली जा रही थी उससे रिलेटेड ही जो Tamil Nadu गवर्नमेंट है उसे प्रोटेक्ट करने के लिए, प्रिजर्व करने के लिए उन्होंने एक Slender Loris सेंचुरी को ही डिक्लेयर कर दिया है। देखिए, कहा जा रहा है जो करंट सिनेरियो में जो अभी सर्वे किया गया है उसमें कहा गया है कि तमिलनाडु एरिया में 1172 Slender Loris ही बचे हुए हैं। तो ये तो बात हो गई Slender Loris से रिलेटेड। अब जरा हम बात करते हैं kadavur Slender Loris Sanctuary से रिलेटेड। देखिए kadavur Slender Loris Sanctuary की बात करें तो ये 11,806 हेक्टेयर में फैला हुआ है और ये तमिलनाडु के जो करूर और डिंडीगुल डिस्ट्रिक्ट हैं उनके कुछ एरिया को कवर करता है। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कभी कभी इस तरह मान लीजिए प्रॉपर तरीके से पूछ लिया जाए कि किस एरिया में है, तमिलनाडु में है या नहीं है, तो इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने की कंडीशन में हम होंगे। तो होप आपको Slender Loris सेंचुरी से रिलेटेड सारी बातें समझ में आई होंगी। Thanks for watching.